So hey guys, welcome to banking one on tips. मेरा नाम है विक्रमादित्य और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप एक सेविंग बैंक अकाउंट में कितने ATM card यूज़ कर सकते हो एसबीआई में। तो ये सवाल कई सारे सब्सक्राइबर्स ने मुझसे पूछा था, तो यही आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। बट वीडियो शुरू करने के पहले अगर आपने हमारा जो मेन चैनल है नागपुर का यूट्यूबर विक्रमादित्य, जो व्लॉग चैनल है, अगर उसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करके रख लीजिए। उसमें जो भी मेरे व्लॉग्स वगैरह होते हैं, ट्रैवल व्लॉग्स, फूड व्लॉग्स, वह सब आते हैं, तो वो सब्सक्राइब करके रख लीजिए। और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है तो सेविंग अकाउंट, और अगर आप अपने सेविंग अकाउंट पे एटीएम यूज़ करना चाहते हो तो उसके लिए तो सबसे पहला एटीएम आपको फ्री में मिल जाता है। अकाउंट ओपनिंग के कुछ दिनों के बाद आपके घर पर आ जाता है। बट कई बार ऐसा होता है कि काफ़ी सारे जो ओल्ड एज कस्टमर्स होते हैं उनकी लड़का या लड़की कहीं बाहर पढ़ने के लिए जाते हैं तो ताकि वो वहाँ से पैसे निकालता रहे, तो वो चाहते हैं कि एक से ज़्यादा उन्हें एटीएम मिले। पहले ऐसा था कि एक सेविंग बैंक अकाउंट में आप कितने एटीएम लेना चाहते हो इस पे कोई लिमिट नहीं थी। मतलब आप दो, तीन, चार, पाँच, छः कितने भी एटीएम ले सकते थे। तो खुद मेरे पास एक अकाउंट के चार एटीएम थे। तो मैंने इसलिए लिया था क्योंकि आ, कई बार बीच में जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था तब एटीएम के विड्रॉल पे लिमिट लग गई थी। उस समय एक एटीएम से शायद दो या चार हज़ार रुपये ही निकल रहे थे। तो उस समय जो है ये एटीएम मेरे बहुत काम में आए थे क्योंकि मैंने एक ही अकाउंट में से अलग अलग एटीएम के द्वारा पैसे विड्रॉ किए थे और मुझे जहाँ पे ज़रूरत थी, जहाँ पे कैश देनी थी, वहाँ पर मैंने वो चीज़ की। तो उस वजह से मुझे उस चीज़ का फ़ायदा उस समय हुआ था। तो उस समय तो हम एक से ज़्यादा कितने भी एटीएम ले सकते थे। बट अब पिछले कुछ दिनों में एक रेस्ट्रिक्शन आया हुआ है। ये इस वजह से आया है क्योंकि कई सारे लोगों के एक से ज़्यादा एटीएम रहते थे। जो पुराना एटीएम ख़राब हो जाता था, फिजिकल डैमेज हो जाता था, उसके बाद वो नया एटीएम के लिए अप्लाई करते थे। बट जब नया एटीएम आ भी जाता था तो वो पुराना एटीएम बंद नहीं करते थे। तो उसकी वजह से उनको उस एटीएम के एनुअल चार्जेस पे करने पड़ते थे जो ऑटोमेटिकली उनके अकाउंट से डेबिट हो जाते थे। वन फोर्टी सेवन रुपीज़ कुछ एनुअल चार्जेस रहते हैं, नॉर्मल जो क्लासिक डोमेस्टिक इंटरनेशनल एटीएम रहता है ग्लोबल, उसका। जो गोल्ड एटीएम और प्लेटिनम एटीएम होता है उसके चार्जेस ज़्यादा होते हैं। ठीक है, तो वन फोर्टी सेवन एक एवरेज एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस होते हैं जो सबको लगते हैं। तो अगर आपके अकाउंट में एक से ज़्यादा ATM card है तो हर एक ATM card के एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस आपको पे करने होते हैं, वो आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट हो जाता है। तो ये चीज़ की वजह से काफ़ी सारे लोग परेशान थे क्योंकि उनको पता नहीं था कि एक से ज़्यादा एटीएम उन्हें उनके अकाउंट में है और उनको उस चीज़ के पैसे देने पड़ रहे हैं। तो अभी रेस्ट्रिक्शन ऐसा आया है कि आप एक सेविंग बैंक अकाउंट में दो ATM card यूज़ कर सकते हो। ये कौन से दो ATM card रहेंगे ये आपको डिसाइड करना है। आप ऐसे रिक्वेस्ट अपने अकाउंट में कर सकते हो। बट आपको ये भी चीज़ देखनी है कि अगर आप एटीएम के लिए रिक्वेस्ट करते हो तो उसके जो रिप्लेसमेंट चार्जेस है, मतलब तीन सौ चौवन रुपये, three hundred rupees plus eighteen percent G S T, ऐसा three fifty four rupees charges आपको पे करने होते हैं इशुएंस के लिए एक एटीएम के। अगर आप दो लेते हो तो उसके लिए आपको दो बार चार्जेस वो पे करने पड़ेंगे जो आपके अकाउंट में से डेबिट होंगे। और इनका जो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस है, अगर आप दो यूज़ करने चाहते हो एक ही अकाउंट में दो एटीएम, तो इनके जो one forty seven point fifty rupees जो चार्जेस है दोनों के, one forty seven, one forty seven जो है चार्जेस, वो भी आपको लगते हैं। तो अगर आपको दोनों दोनों कार्ड यूज़ करने हैं, दो कार्ड एक अकाउंट में, तो आप कर सकते हो, या फिर अगर आप एक ही करना चाहते हो यूज़ तो आप वैसे भी कर सकते हो। बस ये जो लिमिट कितनी थी, कितने एटीएम यूज़ कर सकते हो, ये बताना मेरा आप, मेरा काम था। और आपने ये वीडियो देखा, मतलब आप भी जानना चाहते थे कि एक अकाउंट में कितने ATM card यूज़ कर सकते हैं, तो जान लिया आपने, तो फिर ठीक है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो फिर अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय।